Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और ये जो क्वेश्चन है काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं और कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि उनको पता है यार ये कैसे डिसाइड होता है, और ये सब एग्जाम के लिए सेम नहीं है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि I B P S P O के लिए सेम है और RBI Grade B के लिए ऐसा नहीं है, थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है, मैं आपको डिटेल में यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा। और ये कट ऑफ कैसे डिसाइड किया जाता है, फिक्स किया जाता है, वो भी हम देखेंगे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है 2022 का कट ऑफ, 2022 का, और ये 2021 का RBI Grade B Phase 1 का। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना कि ईडब्ल्यूएस को अलग से रिजर्वेशन है, लेकिन मतलब RBI ने ऐसा डिसाइड किया है कि दोनों का कट ऑफ सेम रहेगा। हम्म? एक्चुअली ऐसा नहीं करना चाहिए। एक्चुअली अगर देखेंगे तो वो अलग-अलग कैटेगरीज है, तो अलग-अलग उसके हिसाब से वहाँ पे जितना कंपटीशन है उसके हिसाब से होना चाहिए, लेकिन ऐसा किया हुआ है तो अभी हम इस पर कुछ मतलब कर नहीं सकते, जो है हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और बाकी जैसे I B P S P O में, एस बी आई पी ओ में जो सेक्शनल कट ऑफ होता है ना, वो अलग-अलग डिसाइड होता है। अलग-अलग यानी कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं RBI, अगर आप ये देखेंगे 12 है 9 है, तो ये जो है it is a 15%, 15% of what, 15% of total marks, ठीक है। 15% ऑफ 80 हो गया 12, 15% ऑफ 60 है 9, 15% ऑफ 30 है साढ़े चार, साढ़े चार, four point five, four point five. Last year का देखेंगे तो this number is 20%। 20% of what, 16 is 20% of 80, 12 is 20% of 60, 6 is 20% of 30 and this 6 is 20% of 30। तो ये इंडिविजुअल बताना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज लोगों को ये पता नहीं है, बहुत लोगों को पता नहीं है। I B P S P O में, एस बी आई पी ओ में ऐसा नहीं होता है, इसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। क्यों? क्योंकि देखो इन रियलिटी ऐसे होना चाहिए, हर सेक्शन का कट ऑफ वो सेक्शन की डिफिकल्टी लेवल उस सेक्शन का अदर स्टूडेंट्स का यानी कि ओवरऑल स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस देख के करना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बताता हूँ, जैसे जीए है, ठीक है, एक एग्जाम है, जीए का लेवल इजी है, ठीक है, इजी है, एंड क्वांट है, क्वांट का लेवल इसका डिफिकल्ट है। तो अभी हम क्या करेंगे, मान लीजिए हमने ऐसे डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, मैं से, जैसे मान लीजिए 1.5 लाख लोगों ने एग्जाम दिया, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट 25% लोग का लिस्ट निकालेंगे और जो एंड वाला होगा यानी कि ये है, अ, इसका हाफ हो गया 75,000 एंड 37.5, 37.5 थाउजेंड लोगों का लिस्ट निकालेंगे और ये जो लास्ट वाला स्टूडेंट होगा इसका मार्क होगा कट ऑफ, जीए का कट ऑफ। मान लीजिए 80 से मान लीजिए ये हो गया 16, ठीक है, लेकिन क्वांट का पेपर डिफिकल्ट आया है तो हमने यहाँ पे भी ऐसे किया कि फर्स्ट 25% जो लोग हैं यानी कि फर्स्ट 37.5 के लोग हैं, हम किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी की बात कर रहे हैं सिंप्लिसिटी के लिए, तो मान लीजिए ये स्कोर पेपर डिफिकल्ट होने की वजह से 3 आया है, तो इसका कट ऑफ तीन होना चाहिए, तीन यानी कि टेन परसेंट, और ये सिक्सटीन है यानी कि ट्वेंटी परसेंट हुआ। ऐसा रियलिटी में होना चाहिए और ऐसा ही हर, हर एग्जाम के लिए करते हैं। हर सेक्शन का कट ऑफ उसका डिफिकल्टी लेवल, उसका सारे स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस के बेसिस पे निकाला जाता है। लेकिन RBI वैसे नहीं करता। RBI क्या करता है, सारे सेक्शन को एक ही बकेट में डाल के उसको कट ऑफ कर देते हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, लास्ट ईयर और उसके पिछले भी साल जीए तो देखो एवरी टाइम जीए ठीक ठाक होता है, डिफिकल्टी लेवल नहीं है। इंग्लिश भी ठीक ठाक होता है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी जीए है, यहाँ पे भी इंग्लिश है। तो यहाँ पर सोलह और छः, यहाँ पे बारह और साढ़े चार कट ऑफ मुश्किल नहीं है। लेकिन ये पंद्रह परसेंट डिसाइड करने की वजह से क्वांट का पेपर बहुत डिफिकल्ट आया, रीजनिंग का पेपर बहुत डिफिकल्ट आया। लास्ट ईयर भी ऐसा हुआ। इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट मैंने देखे जिनका स्कोर यहाँ पर अस्सी से ज़्यादा था, यहाँ पर भी अस्सी से ज़्यादा था, लेकिन क्वांट एंड रीजनिंग में ऐसा कट ऑफ डिसाइड करने से के वजह से वो फेल हो गए। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है आईबीपीएस पीओ में, एसबीआई पीओ में और RBI में। RBI क्या करता है, एक परसेंटेज डिसाइड करके सारे सेक्शन को वो कट ऑफ डिसफाइनल कर देता है। ये बहुत रिस्की है। मैंने यहाँ पे तो नाइन्टी, नाइन्टी फाइव भी देखा है ओवरऑल, लेकिन फेल है। क्यों? क्योंकि क्वांट और रीजनिंग का पेपर बहुत डिफिकल्ट था। तो यहाँ पर सेक्शन वाइज कट ऑफ निकलना चाहिए, लेकिन RBI में क्या किया जाता है, एक परसेंटेज फिक्स करके वो सारे सेक्शन को लगा दिया जाता है। ऐसा एक्चुअली नहीं करना चाहिए, लेकिन है। तो इसलिए मैं बहुत बार बोलता हूँ कि अगर आपको कोई भी गेम जीतना है तो उस गेम के क्या रूल्स है वो आपको पता होने चाहिए। सिमिलर ये रूल्स है। तो इसलिए मैं स-, आप जो वीडियो देख रहे हैं सबको ये मतलब वार्निंग जैसा दे रहा हूँ कि क्वांट एंड रीजनिंग को मतलब निगलेक्ट मत कीजिए, अदरवाइज आपका स्कोर ओवरऑल कट ऑफ से दस पंद्रह बीस पच्चीस ज़्यादा हो लगे, लेकिन आप फेल हो जाएंगे क्योंकि आपको ये पता नहीं है, ठीक है। तो ये हर सेक्शन को आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंस देना है, ठीक है। हमने ये दो हज़ार इक्कीस और बाईस की बात, ठीक है। अभी देखो, अभी ये आरटीआई का रिप्लाई है। इन्होंने क्या कहा है देखो, phase one to phase two all categories vertical, ठीक है। ऑल कैटेगरीज यानी कि हर कैटेगरी का कट ऑफ अलग अलग डिसाइड होता है। तो इस साल वैकेंसी कितनी है, दो सौ बाईस, इसका फिफ्टीन टाइम्स कितना हुआ, ये हुआ, यानी कि इतने टोटल स्टूडेंट्स वो पास करेंगे। यहाँ पे देखो वो ब-, बोलते हैं पंद्रह फिफ्टीन टाइम्स, लेकिन कभी कभी बारह होता है, कभी कभी तेरह है। जैसे अगर आप देखेंगे इंटरव्यू के लिए इन्होंने कहा है हम थ्री पॉइंट फाइव लोगों को लेंगे, ठीक है, लेकिन, लेकिन इस बार, अ, मतलब ये कम लोगों को लिया है, two point I think two point three, two point four times लिया है। तो ऐसा नहीं है, लेकिन ये आरटीआई का रिप्लाई है, लेकिन हम कैलकुलेशन के पकड़ेंगे इस हिसाब से। अभी प्रोसीजर क्या है, अभी ये देखो ये पिछले, अ, चार पाँच साल के हैं, तो यहाँ पर आपको ना ये कट ऑफ लेके, जैसे देखो दो हज़ार उन्नीस का कट ऑफ एक सौ बाईस था, अभी नियर अबाउट इसका आधा आधा कट ऑफ आ रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये कट ऑफ लेके माइंड में चले जा, एग्जाम में चले जाओगे कि यार सिक्सटी फोर मुझे लाना है, ठीक है। कभी कभी कट ऑफ one thirty four, one forty two भी था, तो आपको क्या करना है, वहाँ पर बिल्कुल कट ऑफ दिमाग में लेके नहीं जाना है। आपको अंदर जाने के बाद, पेपर को देखने के बाद फुल आपका देना है। अब लोग बोलते हैं सर कितना कट ऑफ है यार, ये, ये मार्क्स है लास्ट सेलेक्टेड स्टूडेंट, यहाँ पे 100 से भी ज़्यादा लोगों के मार्क्स है, अगर आप देखेंगे 100 प्लस भी मार्क्स है। तो हमें कट ऑफ, देखो कट ऑफ टारगेट करना, इसका मतलब क्या है कि आप लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को आपका एम बना रहे हैं, ऐसा नहीं करना, ये विनर्स की मेंटेलिटी नहीं है, ठीक है। 100 प्लस मार्क्स लाने हैं ऐसे लेवल में, और ऐसे में तो 150 से ज़्यादा लाना है, ठीक है। <laughs> कहने का मतलब ये है, हम्म, ठीक। अब ये देखो मैंने आपको बताया यहाँ पे 25% कट ऑफ फिक्स किया है, यहाँ पर 25% है, यहाँ पर 20%, यहाँ पर पाँच पंद्रह परसेंट है यहाँ पर, लेकिन इसके पहले अलग-अलग था 17 में, ये अलग-अलग नहीं है, कोई फिक्स परसेंटेज नहीं है, वो सेक्शन कैसा है उसके हिसाब से होना चाहिए, लेकिन वो अभी कर नहीं रहे, तो ये बात हमें पता होनी चाहिए। देखो अभी क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए टोटल 3330 लोगों को बुलाने वाले, तो हम यूआर की बात करते हैं, यानी कि अनरिजर्व की, ऐसे पकड़िए कि 1200 लोगों को सेलेक्ट करेंगे। तो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, जीए है, क्वांट है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, ये सब स्टूडेंट्स के मार्क्स डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे। जैसे मान लीजिए इस बार उन्होंने डिसाइड किया कि 20% हम कट ऑफ रखेंगे, यानी कि जीए में जिसको 16 से ज़्यादा मार्क्स है, क्वांट में जिसको 6 से ज़्यादा है, रीजनिंग में जिसको 12 से ज़्यादा मार्क है, ठीक है, उसके बाद इंग्लिश में जिसको 6 से ज़्यादा मार्क है, ऐसे लोगों को डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाया जाएगा, सारे लोगों को, ठीक है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको यहाँ पे 17 मार्क है, कुछ लोगों को यहाँ पे 25 मार्क है, कुछ लोगों को यहाँ पे 40 मार्क्स है, लेकिन ये 40 वाले को अगर यहाँ पे 5 है तो ये बाहर चला जाएगा, ठीक है। तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर मार्क्स हर एक का लगाने के बाद ऐसे स्टूडेंट की अलग लिस्ट बनाई जाएगी जिन्होंने ये सारे के सारे कट ऑफ क्लियर किए हैं। ऐसे स्टूडेंट की लिस्ट जिन्होंने ये सारे के सारे कट ऑफ क्लियर किए हैं, इसमें से ऐसा हो सकता है कि एक को जीए में 50 मिले, यहाँ पे 12 मिले, यहाँ पे 18 मिले, यहाँ पे 5 मिले, तो ये कितने भी मार्क्स है ये आउट हो जाएगा। तो अभी सारे स्टूडेंट्स के मार्क्स जब हम लगाएंगे यहाँ पर डिसेंडिंग ऑर्डर में, तब हमें फिर जो लास्ट वाला यहाँ पे 1200 वाला लड़का है या लड़की है उसको सेलेक्ट किया जाएगा। मान लीजिए ये आता है 84.00, एग्जैक्ट 1200, लेकिन होता क्या है ये 1200 पे कभी-कभी 20-25 लोग भी हो सकते कि जिनके मार्क्स 84 है, तो ये मोस्टली यहाँ पे ये मार्क पे जितने सारे लोग हैं वो सबको सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसीजर है RBI Grade B की।
RBI Grade B की ये प्रोसीजर है। बाकी आईबीपीएस पीओ में, एसबीआई पीओ में थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि वहाँ पर हर सेक्शन को अलग तरीके से देखा जाता है। हर सेक्शन का कट ऑफ उस सेक्शन का कंपटीशन परफॉर्मेंस के हिसाब से लगाया जाता है। यहाँ पर ऐसा नहीं है। जीए इजी हो सकता है, बहुत इजी, क्वांट बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, ये नॉर्मल हो सकता है, ये नॉर्मल हो सकता है, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, सबको सेम परसेंटेज दे दे रहे और उस हिसाब से करना है। तो इसीलिए हो क्या रहा है कि कुछ सेक्शन क्वांट एंड रीजनिंग की वजह से मैंने देखा लास्ट ईयर 90-95 मार्क्स होने के बावजूद कुछ लोग फेल हो गए, क्योंकि सेक्शन के तरफ ध्यान नहीं दिया। ठीक है, ये इतना डिटेल किसी ने मुझे नहीं लगता वीडियो बनाया होगा RBI Grade B के बारे में। तो ये आप रख दिमाग में रखेंगे तो ही आपको फिर पता चलेगा कि यार मुझे एग्जाम में कैसा करना है। ठीक है, वैसे तो कट ऑफ बिल्कुल दिमाग में नहीं रखना है। देखो यार कट ऑफ की बात करना ये मैं तो मतलब कुछ लोगों को बुरा भी लग सकता है, ये लूज़र का माइंडसेट है। अरे लूज़र का माइंडसेट मतलब आप ये 1200 लोग में से इसको एम बना रहे हैं, इसको लास्ट वाले को, यार एम तो उसमें टॉप 10% में आने वाला चाहिए। आपको पता है ना कि जब भी हम एक कोई टारगेट सेट करते हैं ना, वो टारगेट को हम थोड़ा शॉर्टफॉल करते हैं, थोड़ा शॉर्टफॉल। एक सिंपल एग्जांपल, जैसे सुबह आप 6 बजे उठने का ट्राई किए, आप कब उठते हैं? 6:15, 6:30, क्योंकि टारगेट से हम थोड़ा सा कम पड़ते हैं एवरी टाइम। आप दूसरे दिन 5:30 रखिए, टारगेट 5:30 रखिए, आप कितने बजे उठेंगे? आप 5:45 बजे या 6 बजे उठ जाएंगे आप। अगले दिन आप 5 बजे रखिए, तो फिर आप 5:15 या 5:30 को उठेंगे। देखो टारगेट से हम थोड़ा मिस कर रहे हैं, लेकिन अगर आप देखेंगे, अगर आप ओवरऑल टारगेट बढ़ा रहे हैं ना, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो आपका अल्टीमेट रिजल्ट ज़्यादा आ रहा है। इसलिए बिल्कुल भी cut off, cut off, cut off मत कीजिए। That is not a good sign, वो गुड साइन नहीं है। ठीक है, देखो क्या होता है ना, एग्जाम में पढ़ाई बहुत लोग करते हैं, सबको है, लेकिन ये जो है कैसे रूल्स बनाया जाता है, कैसे कट ऑफ निकाला जाता है, कैसे सोचना पड़ता है, इसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं। और मुझे इतने साल का एक्सपीरियंस है, उससे मैं आपको बता सकता हूँ, ये फाइनल जो सक्सेस होता है इसमें 80% के आसपास का जो रोल है वो आपका एटीट्यूड, मेंटालिटी के बारे में है। पढ़ाई तो है, that is important, लेकिन फाइनल जो सेलेक्ट होते हैं वो मेंटालिटी पे होते हैं। आप कैसे सोचते हैं, आप ऑप्टिमिस्टिक हो, पेसिमिस्टिक हो, आपको रूल पता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूरा माइंड गेम है। मैंने देखा है लोग इतना अच्छा परफॉर्म करते हैं मॉक टेस्ट में, एग्जाम में जाने के बाद आप मुझे बताइए, अभी तक अगर आप देख रहे हैं कितने लोगों का बीपी हाई हो जाता है, कितने लोगों के हाथ में पसीना आने लगता है, कितने लोग पैनिक जैसे हो जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं ये, बहुत लोग ऐसे होते हैं, मुझे पता है, बहुत ब्रिलियंट ब्रिलियंट लोग वहाँ पे जाने के बाद मतलब वो सारा भूल जाते हैं, किसी क्वेश्चन में अटक जाएंगे। ये क्या है, देखो ये इसका पढ़ाई से कोई रिलेशन नहीं है। This is your mental state.
आप मुझे बताओ, आपको ऐसा हो रहा है कि नहीं? घर पे बैठ रहे हो आप, मॉक टेस्ट दे रहे हो, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, और एग्जाम में जाने के बाद पूरा आप पूरा खुद का कंट्रोल खो देते हो। ठीक है, मैं इसलिए बोल पा रहा हूँ क्योंकि मैंने साइकोलॉजी बहुत डीप में पढ़ा है, हज़ारों दस हज़ार लोगों के साथ मैंने इंटरेक्शन किया है, तो ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये प्रॉब्लम है। स्टडी रिलेटेड एट ऑल नहीं है, ये मेंटेलिटी का प्रॉब्लम है। उस हॉल में जाने के बाद उनका टोटल बिहेवियर चेंज हो जाता है, टेंशन आने लगता है उनको, ठीक है। और वो आजू बाजू देख के, जैसे आ, कुछ लोग, आप मान लीजिए कोई आप लाइन में बैठे हो यहाँ पे, ठीक है, एक बेंच पे बैठे हो, एक सिंगल ऐसा है, तो चार लोग बैठे हैं, आप यहाँ पे कुछ सॉल्व कर रहे हो, और अगर आप साइड में देखेंगे वो कुछ ना कुछ पेपर पे कर रहे हैं, तो आपको टेंशन आने लगेगा और आपको लगेगा यार बाकी सारे लोगों को पेपर ईजी जा रहा है, मुझे डिफिकल्ट जा रहा है। देखो ये जो इंसाइट है ना, ये आपको कोई नहीं देगा, लिटरली कोई नहीं देगा, आप किसी के भी वीडियो देख लीजिए। लेकिन यही बात है कि यही पे लोग, मुझे बता आपका कट ऑफ कितने मार्क्स रहता है, एक दो तीन चार, क्यों? ये इसी रीज़न की वजह से है। तो आप, हम जब जो बोलते हैं ना जैसे कि यार आप काम करो, परिणाम की चिंता मत करो, ठीक है, तो ये उस साइकोलॉजी में बैठता है, उसकी चिंता मत करो यार ज़्यादा, आप अपना परफॉर्म वहाँ पे करना है, ठीक है। लेकिन इस इस पे आप सोचेंगे ना तो थोड़ा सा आप खुद पे कंट्रोल कर पाओगे, ठीक है। तो आईआरडीए का भी है, अगर आपने किया है तो देखो RBI और आईआरडीए सेम है एटलीस्ट फेज लेवल लेवल पे, ठीक है। फेज वन लेवल पे क्यूआरई है, क्यूआरई एंड जीए दोनों एग्जाम में ये है, ठीक है। अगर आपको दोनों की तैयारी करनी है तो बस इस पे फोकस कीजिए, दोनों का फेज टू भूल जाइए, सिर्फ फेज वन फेज वन की तैयारी कीजिए, बाद में देखेंगे, वो सोचना नहीं है। ऐसा मत पूछे कि किस दिन में मैं कैसे करूंगा, वो सोचेंगे तो फिर गया, ठीक है। तो ये मैं आपको दोनों चीज़ें देखो, अभी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि कौन सा एक मुझे बताओ, जैसे ईएसआई का या जीए का कौन सा टॉपिक पढ़ाना है, ठीक है। कम से कम दस स्टूडेंट अगर वो टॉपिक बताएंगे, दस सर आप इस पे नेफिड पे जैसे मैंने लिया है, सर आप ना ये मान लीजिए RBI पे पढ़ाइए, किसी भी इस पे आप टॉपिक डाल दीजिए, अगर दस लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। और देखो ऐसा मैं एक, हम जो कहते हैं ना बहुत सारे मेंटर्स, मैं ऐसा एक अकेला हूँ यहाँ पर कि जो स्टूडेंट बोलेंगे मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ। ऐसे कम से कम मैंने दस बीस बार किया अभी तक, ट्वेंटी टाइम्स मैंने वीडियो बनाए हैं स्टूडेंट के रिक्वेस्ट पे। अभी आपको दस अगर मुझे रिक्वेस्ट आएंगी किसी भी एक टॉपिक पे, मैं तो उस पर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। ये मेरा आपको वादा है। RBI Grade B का प्लान चालू है, ठीक है। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप यहाँ पर इस नंबर पे फ़ोन कीजिए, तो आपको बताया जाएगा कि ये अभी थोड़ा सा इस कुछ दिन हो गए इस प्लान को बनाए हुए, तो आपको इस नंबर पे कॉल कीजिए तो आपको बताया जाएगा कि इसको अभी कैसे फॉलो करना है रिमेनिंग डेज में, ठीक। तो वीडियो कैसे लगा मुझे बताओ, आपको ये पहले से पता था किस तरीके से करते हैं, I B P S P O, S B I P O, R B I grade B में कैसा डिफरेंस है, और आप टॉपिक डेफिनेटली सजेस्ट कीजिए। अगर कोई एक टॉपिक को दस रिक्वेस्ट आएंगी तो मैं उस पर डेफिनेटली वीडियो बनाऊंगा। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.